ओके वेलकम टू आल इस क्लिप में हम सीखने जा रहे हैं शौट टू फाइंड एडजॉइंट एडजॉइंट का शौट ट्रिक क्या है एडजॉइंट फाइंड एडजॉइंट करने का जैसे मान लिजे ये हमें 2 बाइ 2 का और 3 बाइ 3 का हमने दोनों का सीख लेना है देखे ए मेट्रिक्स दे रहे हैं 1, 2, 3 and 5 सो इसका हमने एडजॉइंट फाइंड करना है तो ना तो हमें co-factor find out करने की जरूरत है ना ही उसका transpose करने की जरूरत है सीधा इसका answer है देखिए सबसे पहला step क्या है इनको interchange कर देना जो ये दो values है diagonal वाली minus 5 उपर लिख दिया और 1 इधर लिख दिया ठीक है जी और ये जो दो values हैं इनको as it is लिख देना है और साथ में यहाँ पे negative sign लगा देना है क्या कर देना है सबसे पहला step क्या है कि इन values को interchange कर देना है ये minus 5 उपर लिख दिया ये values नीचे लिख दी और ये as it is ही रहेगी 2 और 3 बट साथ में इसके negative sign लगा देना है तो ये हो गया हमारा adjoint और अगर हमने इसका inverse find out करना है तो वो हमें पता है adjoint ये upon determinant of a इसका determinant तो हम find करी सकते हैं उसके लिए तो आपको 1, 2, 3 और minus 5 आपको पता ही है method this minus this minus 5 minus 6 minus 11 आ गया so ये 1 by 11 minus 1 by 11 और ये minus 5 minus 2 minus 3 1 ये इसका answer है ठीक है जी देखिए कितनी जल्दी आपने ये निकाल दिया किसका इस matrix का adjoint भी सीख लिया inverse भी हमने सीख लिया ठीक है जी so next एक और shortcut देखते हैं हम very very important इतना time नहीं रहेगा exam में बस ये एक method है इस method को apply करें ठीक है जी so अभी हम 3 by 3 की matrix का किस तरह से adjoint find out करते हैं 1, 0, 0 ये एक matrix है 5, 2, 0 5, 2, 0 और minus 1, 6, 1 minus 1, 6 and 1 so इसका method क्या रहता है देखें क्या method है 1, 0, 0 5, 2, 0 minus 1, 6 and 1 ये दो रोज जो है इसको फिर से नीचे लिख देना है 1, 0, 0 5, 2, 0 लिख दी ये वली रो ये पूरी की पूरी ये वली रो और ये वली रो को हमने फिर से repeat कर देना है और ये वला column और ये वला column यहाँ पे लिख देना है ठीक है जी ये वला column और ये वला column हमने यहाँ पे लिख देना है देखें 1, 5, minus 1 1 and 5 ऐसे करना है, ऐसे करना है, हमारे पास यह element रह जाते हैं, और इनकी करनी है, pairing, pairing कैसे करनी है, यह लगाया, यह first co-factor, यह second, और यह वाला third आ गया, ठीक है जी, so adjoint, हमारा निकल गया, यहां से solve कर लेंगे, यह चार element का एक pair बन गया न, टू, माइनस जीरो, यह 2 आ गया, उसके बाद, माइनस, जीरो, माइनस 5, उसके बाद, 30, प्लस 2, 32, अब next row के लिए क्या होगा, next row के लिए यह वला, यह वला, यह वला और यह वला, यह pairing, ऐसे pairing होगा, देखो, बड़े ध्यान से देखना इसको, next वाले के लिए यह वली pairing ठीक है जी, यह 0 और यह भी 0, यह क्या बना, 1 और यह माइनस 6, अब इसके लिए यह वला pair, यह वला यह वला और यह वला, ठीक है जी, सो यह तो 0 यह आएगा, अगला भी 0 आया, और यह बन गया 2, सो यह इस matrix का adjoint था, सो देखे कितने easy way से हमने सीख लिया, कि इसका adjoint किस तरह से हमने करना है, सो a inverse निकालना हो, तब तो आपको बता expand ही करना पड़ेगा, तो इसमें a inverse निकालने के, इसमें तो यह 0 ही है, अगर हम इसका a का determinant find out करें, तो यह 2 ही आ जाता है, ठीक है जी, सो यह a inverse जो है हमारे पास इस case में, adjoint a upon determinant of a होता है, 1 by 2, और यह आपके पास adjoint 2, minus 5, 32, 0, 1, minus 6, 0, 0, 2, ठीक है जी, एक बार मैं फिर से इसको repeat कर रहा हूँ, 3 by 3 को, सबसे पहले आपने जो matrix के element है, वो as it is लिखते ने हैं, 1, 2, 3, ठीक है जी, यह आपने note down कर लो, एक बार फिर से मैं method repeat कर रहा हूँ, फिर से सबसे पहले, 1, 0, 0, 5, 2, 0, minus 1, 6, और 1, फिर यह दो rows repeat करनी है, निच्चे लिखनी है, 5, 2, 0, फिर यह दो column, यह वाली दो rows यहाँ पे लिखती, और यह वाली दो column यहाँ पे लिखने है, 1, 5, minus 1, 1, 5, symmetry में लिखने हैं थोड़ा सा, 0, 2, 6, 0, और 2, और इस तरह से pairing कर देनी है, ठीक है, यहाँ से करना है, यहाँ से, यह हमारे, यह जो element बचे, इनको solve करके हमने लिख दिया, ठीक है जी, share करें, like करें, subscribe करें हमारा चैनल, क्योंकि यह master cadre की तियारी के लिए best channel है, यह हमने एक effort लिया है, कि maximum लोगों को job में लेके आना है, हमने, और यह हमारा motive है, एक education provide करने का, so like and share, और Anil is continuously in touch with you, so please share this channel,